नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लिथुआनिया और फिनलैंड से हटके एक अलग European country की बात करने वाले हैं। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Poland की। जी हाँ दोस्तों, अगर आप Poland जाना चाहते हैं, Poland जाकर के लाखों रुपए कमाना चाहते हैं, Poland में काम करना चाहते हैं या फिर Poland का वीजा लेना चाहते हैं, तो आपको क्या करना पड़ेगा दोस्तों, आपको किन प्रोसेस के जरिए होकर के गुजरना पड़ेगा, आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स की जरूरत पड़ेगी, आपको कौन से वेबसाइट पर जाकर के जॉब्स के लिए अप्लाई करना होगा दोस्तों, सारी की सारी जानकारी आपको आज के इस वीडियो में बताने वाला हूं। इसीलिए बस वीडियो के अंत तक जरूर बने रहिएगा। सबसे पहले तो हम जान लेते हैं कि Poland भी जो है दोस्तों एक बहुत ही मशहूर European country है। जी हाँ, माल्टा, क्रोएशिया, फिनलैंड, लिथुआनिया जैसी कंट्री है दोस्तों। ज्यादा पॉपुलेशन नहीं है जिसकी वजह से लेबर शॉर्टेज पड़ी हुई है और अलग अलग सेक्टर्स में जो है आपको जॉब्स देखने को मिल जाएंगी। आप इजीली जो है अलग अलग जॉब पोर्टल्स का इस्तेमाल करके अपने लिए जॉब सिक्योर कर सकते हैं। और जब आपको जॉब मिल जाती है दोस्तों तो आपको मिलता है Poland का work permit, जिसके बाद आप Poland का वर्क वीजा ले सकते हैं। सिंपल प्रोसेस बताता हूं दोस्तों, पहले जॉब, फिर work permit, फिर वर्क वीजा, यही प्रोसेस होता है। जॉब अप्लाई करना चाहते हैं, इसके लिए आपको सीवी और कवर लेटर की जरूरत पड़ती है। अगर आपके पास वो है बहुत अच्छी बात है, नहीं है तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं दोस्तों नीचे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पे। सीवी कवर लेटर बनवाइए, जो पोर्टल पे हम आपको जॉब अप्लाई करने का तरीका बताएंगे वीडियो में आगे बताने वाला हूं दोस्तों, उस पोर्टल पर जाइए, अपने लिए जॉब ढूंढिए और अप्लाई करके अपने लिए जॉब सिक्योर कीजिए। पहला स्टेप कंप्लीट। जब जॉब मिल गई तो हमें मिलेगा work permit. Work permit कौन देगा? Work permit देगा दोस्तों हमारा एम्प्लॉयर, जो भी हमको सिलेक्ट करता है Poland में बैठ के कि हाँ इंडिया से इस बंदे को उठाया जा सकता है, काम करने के लिए Poland बुलाया जा सकता है, वो आपको जो है एम्प्लॉयर work permit देगा। आपसे कुछ डॉक्यूमेंट्स लेगा, आपको work permit देगा। उसके बाद सेकंड प्रोसेस भी कंप्लीट दोस्तों, आपको work permit मिल गया। थर्ड प्रोसेस क्या होता है, थर्ड स्टेप क्या होता है, उसके बाद जो है आपको दोस्तों अपने कंट्री में वर्क वीजा लेना होता है ताकि आप जो है Poland जा सके फाइनली। ठीक है, इसमें जो है आपको कुछ डॉक्यूमेंट्स की जरूरत होती है दोस्तों। आपके पासपोर्ट की जरूरत होती है जिसमें वैलिडिटी होनी चाहिए कम से कम छह महीने की, और वो भी आपके वीजा एक्सपायर होने के बाद। ठीक है, सपोज आप एक साल का वीजा लेने वाले हैं तो एक साल के बाद छह महीने की एक्स्ट्रा वैलिडिटी होनी चाहिए। उसके बाद दो पासपोर्ट साइज फोटोज होनी चाहिए दोस्तों। उसके बाद बाकी के आपके जो डॉक्यूमेंट्स होंगे, एजुकेशनल experience वाले जो डॉक्यूमेंट्स होंगे दोस्तों वो चाहिए होंगे। हेल्थ इंश्योरेंस चाहिए होगा दोस्तों, ट्रैवल इंश्योरेंस चाहिए होगा आपका, पीसीसी चाहिए होगा, आपका प्रूफ ऑफ अकोमोडेशन चाहिए होगा, यानी कि आप अगर Poland में रहने जा रहे हैं तो आप कहाँ पर रहेंगे उसका आपको प्रूफ दिखाना पड़ेगा, होटल की रिसीप्ट दिखानी पड़ेगी, या फिर अगर आपका एम्प्लॉयर आपको अकोमोडेशन प्रोवाइड करवा रहा है तो उनके तरफ से कोई बयान वगैरह दिखाना पड़ेगा दोस्तों। ये पूरा का पूरा प्रोसेस होता है। जब आप ये सारे डॉक्यूमेंट्स कलेक्ट कर लेते हैं दोस्तों तो आपको जो है वीज़ा ऑफिस में जाना है और अपने लिए जो है वीज़ा हासिल कर लेना है, एप्लीकेशन फॉर्म वगैरह भर के सबमिट कर देना है दोस्तों। उसके बाद जो है आपको वीज़ा मिल जाएगा। खैर ये तो जानकारी होगी दोस्तों वीज़ा के बारे में कि किस तरीके से आप वीज़ा ले सकते हैं, कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स की जरूरत है। जैसा कि अब मैंने शुरुआत में भी आपको बताया था कि जॉब अप्लाई कैसे करना है, सबसे पहला स्टेप वही होगा दोस्तों हमारा, वो मैं आपको बता देता हूं। आपको मैं दो वेबसाइट्स पे लेके जाता हूं दोस्तों, दोनों अलग अलग वेबसाइट्स हैं और दोनों Poland की वेबसाइट्स हैं दोस्तों। उन दोनों वेबसाइट्स पर आप अपने लिए जॉब ढूंढ सकते हैं। कैसे ढूंढ सकते हैं चलिए जान लेते हैं।
दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं इस वक्त मैं आपको प्राका डॉट पी एल की वेबसाइट पे लेके आया हूँ। ये जो है दोस्तों Poland का one of the largest job portal है, जहां पर आप खुद के लिए जॉब सर्च कर सकते हैं और उन जॉब्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं ये होम पेज है दोस्तों। आप प्राका डॉट पी एल जैसे ही टाइप करेंगे वैसे ही आपके सामने जो है वेबसाइट आ जाएगी दोस्तों।
और यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलेगा एक ऑप्शन कीवर्ड, पोजीशन और कंपनी वाला। यहाँ पर आप टाइप कर सकते हैं अपने कीवर्ड को, पोजीशन को और कंपनी का नाम को, अगर आपको पता है तो, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर टाउन, वोवाइडशिप और कंट्री का ऑप्शन है दोस्तों, जहाँ पर आप टाइप करके लोकेशन वगैरह सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आपको ये सारी चीज़ें नहीं पता है तो आप डायरेक्ट सर्च पे क्लिक कर सकते हो और आपके सामने जो है जितनी भी जॉब्स होंगी दोस्तों वो सारी की सारी जॉब्स आ जाएंगी। पहले जो है दोस्तों ये वेबसाइट पोलिश लैंग्वेज में आती है, लेकिन अगर आप ऑटो ट्रांसलेशन ऑन रखोगे तो ये इंग्लिश में ट्रांसलेट हो जाएगी और आपके सामने जो भी जॉब्स आएंगी दोस्तों वो इंग्लिश में आएंगी। आप देख सकते हैं इंडिपेंडेंट अकाउंटिंग स्पेशलिस्ट की जॉब अवेलेबल है। उसके बाद टेम्पररी वेयर हाउस वर्कर की जॉब अवेलेबल है, जिसमें आपको ट्वेंटी नाइन पॉइंट नाइन Poland की करेंसी के हिसाब से मिलेंगे पर घंटे के, ठीक है। उसके बाद आप देख सकते हैं C plus E truck driver available है दोस्तों। उसके बाद यहाँ पर आएंगे तो इंडिपेंडेंट अकाउंटिंग स्पेशलिस्ट, फिर से वेटरनेरियन जो मतलब जानवरों के डॉक्टर वगैरह होते हैं दोस्तों, उनकी जॉब्स अवेलेबल है। सेल्स मैनेजर की जॉब अवेलेबल है दोस्तों, इलेक्ट्रीशियन की जॉब अवेलेबल है, कंस्ट्रक्शन इंजीनियर की जॉब अवेलेबल है, visual designer, operator of production, उसके बाद रिसेप्शनिस्ट की जॉब अवेलेबल है, assistant for arranging diagnostic test की जॉब अवेलेबल है, ब्रांच मैनेजर की जॉब अवेलेबल है। फिर से टेम्पररी वेयर हाउस वर्कर की जॉब आई है दोस्तों हमारे सामने, प्रीमियम क्लाइंट एडवाइजर की जॉब अवेलेबल है, कैशियर की जॉब अवेलेबल है, लॉजिस्टिशियन वेयर हाउस मैन की जॉब अवेलेबल है। उसके बाद अकाउंटेंट, कस्टमर एडवाइजर स्पेशलिस्ट, उसके बाद नर्स, उसके बाद junior customer service specialist, junior individual customer service specialist, यानी कि ऐसी ही बहुत सारी जॉब्स आपको देखने के लिए मिल जाएंगी दोस्तों। जैसा कि आप देख सकते हैं मैं स्क्रॉल करता जा रहा हूं, उसके बावजूद जो है यहाँ पर एंड में आने के बाद यहाँ पर कुछ अलग अलग पेजेस के बारे में बताया जा रहा है, यानी कि इसके अलावा भी आप बहुत सारे पेजेस पे जाके अपने लिए जॉब सर्च कर सकते हैं। लेकिन एक चीज़ मैं आपको क्लियर करना चाहूँगा दोस्तों कि ये सारी की सारी जॉब्स आपके लिए नहीं है। हो सकता है इसमें से बहुत सारी जॉब्स सिर्फ और सिर्फ लोकल लोगों के लिए है, उन जॉब्स के लिए आपको अप्लाई नहीं करना है। अगर आप ऐसा पता लगाना चाहते हैं तो आपको पता कैसे लगेगा दोस्तों, ऐसे जॉब पे क्लिक कीजिए। जॉब पे क्लिक करने के बाद आपको पता चलेगा कि ये जॉब जो है कब पोस्ट की गई है, किसके द्वारा पोस्ट की गई है, कंपनी का नाम क्या है। कंपनी का नाम है अमेजॉन, आप देख सकते हो लिखा हुआ है अमेजॉन टेम्पररी वेयर हाउस वर्कर, ठीक है। फुल टाइम काम होने वाला है, कॉन्ट्रैक्ट ऑफ एम्प्लॉयमेंट वगैरह वगैरह, ऑनलाइन रिक्रूटमेंट होगी। यहाँ पर जो है सारी की सारी चीज़ें बताई जा रही हैं, आपको कितने पैसे मिलने वाले हैं, ठीक है, और कितने आप कमा सकते हैं पूरे महीने के। उसके बाद नीचे की तरफ आएंगे तो और भी चीज़ें लिखी देखने के लिए मिल जाएंगी दोस्तों। आपको ऑफर वगैरह के बारे में बताया जा रहा है, एडिशनल इन्फॉर्मेशन वगैरह बताया जा रहा है दोस्तों। साथ ही आपको इस जॉब के अंडर क्या क्या करना होगा वो सारी सारी जानकारी दी जा रही है। अगर ऐसी चीज़ कहीं भी लिखी हो कि आपको जो है वर्किंग राइट्स की ज़रूरत पड़ने वाली है या फिर आपको जो है Poland में ऑलरेडी होना पड़ेगा, तो आप इस जॉब के लिए अप्लाई मत कीजिएगा दोस्तों। यहाँ पर ऐसी कोई भी चीज़ नहीं लिखी है तो हम ईजिली जो है इस जॉब के लिए अप्लाई करेंगे। यहाँ पर अप्लाई now वाले ऑप्शन पर हमें क्लिक कर लेना है दोस्तों। जैसे ही हम अप्लाई now वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं, यहाँ पर हमारे पास जो है एक नया पेज ओपन हो जाता है जिसमें सारी की सारी जानकारी हमें डालनी है। पहले ईमेल एड्रेस डालने का ऑप्शन आ रहा है दोस्तों। मेल आईडी के बाद जो है दोस्तों यहाँ पर आपको कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस वगैरह का ऑप्शन है जिस पे आप क्लिक करके अपना सीवी वगैरह जो है अपलोड कर सकते हैं, ठीक है। सिंपली आप जो है यहाँ पर जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों। इसी तरीके से जो है आप बाकी की जॉब्स के लिए भी सर्च कर सकते हैं और बाकी की जॉब्स की जॉब डिस्क्रिप्शन वगैरह पढ़ के भी अपने लिए पता लगा सकते हैं कि कौन सी जॉब आपके लिए है और कौन सी जॉब आपके लिए नहीं है दोस्तों। हमेशा मैं आपको बताता हूं कि जॉब अप्लाई करने से पहले रिक्वायरमेंट ज़रूर पढ़िए, स्किल्स वगैरह ज़रूर पढ़िए। अगर आप फुलफिल कर पा रहे हैं तभी जॉब के लिए अप्लाई कीजिए, अदरवाइज मत कीजिएगा दोस्तों अप्लाई, आपके लिए घाटे का सौदा होगा, आपको कोई रिस्पॉन्स नहीं आएगा। ये तो हो गई दोस्तों पहली वेबसाइट जिसपे हम ऐसा कर सकते हैं, ये प्राका डॉट पी एल नाम की वेबसाइट है दोस्तों। अब दूसरी वेबसाइट एक और है दोस्तों जिसपे मैं आपको बता दूं कि जॉब्स कैसे सर्च करना होता है। इस वेबसाइट का नाम है जॉब्स डॉट पी एल, ठीक है। यहाँ पर आपको जैसे ही जॉब, अ, वेबसाइट पे आओगे, इस वेबसाइट पे आने के बाद यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलेगा कि, अ, लिखा हुआ है you are looking for a job, choose from इतने जॉब ऑफर्स। करीब दस हज़ार जॉब ऑफर्स हैं दोस्तों। अगर आप उनमें से जॉब, अ, सर्च करना चाहते हैं तो यहाँ लुक फॉर अ जॉब वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। जैसे आप क्लिक करेंगे ये जो है, अ, पेज, अ, रीलोड होने लगेगा दोस्तों और जितनी भी जॉब्स होंगी वो आपके सामने आ जाएंगी। ये, अ, जॉब पोर्टल भी जो दोस्तों है पहले पोलिश लैंग्वेज में ही ओपन होता है, उसके बाद ये इंग्लिश लैंग्वेज में ओपन होता है, ठीक है। अगर आप ऑटो ट्रांसलेशन ऑन रखेंगे तो आपको दिक्कत नहीं आएगी और आप आराम से जॉब सर्च करके जॉब के लिए अप्लाई कर पाएंगे दोस्तों, ठीक है। मैं भी आपको बता देता हूँ, इसको जो है पहले ट्रांसलेट होने देते हैं दोस्तों। ये ट्रांसलेट हो चुका है, आप देख सकते हैं। नीचे की तरफ चलेंगे, यहाँ पर आप देख सकते हैं सी ड्राइवर की जॉब अवेलेबल है, प्रोडक्शन वर्कर की जॉब अवेलेबल है, production worker, green house screen installer, junior dentist, paediatrician, farm helper, after recorder, accountant और आईटी प्रोजेक्ट मैनेजमेंट, इंस्पेक्टर। उसके बाद आप देख सकते हैं वेटर की जॉब अवेलेबल है, इन्वेंट्री इंस्पेक्टर की जॉब अवेलेबल है। उसके बाद, अ, वर्क नेदरलैंड्स वगैरह करके कुछ है जो कि नेदरलैंड्स में जॉब अवेलेबल है दोस्तों। नीचे लोकेशन भी देखते रहिएगा, कुछ जॉब्स जो है इधर वगैरह, अ, मतलब, अ, यूरोप के अलग कंट्रीज़ की भी बताई जा रही है दोस्तों। जैसे ये इलेक्ट्रीशियन की जो जॉब है ये जर्मनी और ऑस्ट्रेलिया के लिए जॉब है दोस्तों। तो ये सारी चीज़ें भी आपको देखनी है, ठीक है। बाकी Poland वगैरह जॉब जो है आपको Poland का झंडा देखने के लिए मिल जाएगा, वॉरसॉ में जो जॉब्स अवेलेबल है उस तरीके से जो है आप खुद के लिए जॉब अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ नीचे की तरफ जाएंगे, आप देख सकते हैं अलग अलग टाइप की जॉब्स आपको देखने के लिए मिल जाएंगे दोस्तों। इन सभी जॉब्स के लिए आप इजीली अप्लाई कर सकते हैं। किचन हेल्पर वगैरह की जॉब अवेलेबल है दोस्तों, लेकिन ये ऑस्ट्रिया की जॉब्स अवेलेबल है दोस्तों। तो इसीलिए याद रखिएगा कि अगर आप जॉब्स, अ, मतलब, अ, ढूंढ रहे हैं तो Poland की जॉब ढूंढिएगा। अगर इस वेबसाइट पे आ रहे हैं तो अगर आप इधर उधर की जॉब के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं, अ, आपके पास वो भी ऑप्शंस अवेलेबल हैं दोस्तों। तो इस तरीके से आप इन दोनों वेबसाइट का इस्तेमाल करके अपने लिए जॉब ढूंढ भी सकते हैं और आराम से अपना सीवी और कवर लेटर के जरिए दोस्तों इन जॉब्स के लिए अप्लाई कर भी सकते हैं, ठीक है। तो, अ, मैंने आपको फिर से बत-, अ, बता दिया है दोस्तों, जॉब्स डॉट पी एल नाम की ये वेबसाइट है और दूसरी वेबसाइट है दोस्तों प्राका डॉट पी एल। और तीसरी वेबसाइट अगर आप इस्तेमाल करना चाहते हैं तो लिंक्डइन आप इस्तेमाल कर सकते हैं दोस्तों, जो कि एक ग्लोबल प्लेटफॉर्म है जहां पर आपको पूरी दुनिया की जॉब्स देखने के लिए मिल जाती है ऑलमोस्ट, ठीक है। I hope कि आपको समझ में आ चुका होगा दोस्तों।
देखा दोस्तों कितनी आसानी से आप भी खुद के लिए जॉब सर्च कर सकते हैं और उन जॉब्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तरीका बहुत आसान है, मैंने आपको पूरा का पूरा तरीका बता दिया दोस्तों। इस तरीके को फॉलो कीजिए, अपने लिए जॉब ढूंढिए, जॉब, अ, मतलब डिफ्रेंशिएट कीजिए, जॉब, अ, के बारे में पता लगाइए कि वो जॉब आपके लिए है या नहीं है, और अगर है तो उसके लिए अप्लाई कीजिए दोस्तों। अप्लाई करने के लिए सीवी कवर लेटर की जरूरत है तो आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं नीचे दिए गए व्हाट्सअप नंबर पर और हमसे अपना सीवी कवर लेटर बनवा सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो। I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया हो। वीडियो अगर पसंद आया वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा दोस्तों। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।